कि डाउट कन्फिजन एंग्यूलर मोमेंटम में होता है तो एंग्यूलर मोमेंटम एंग्यूलर मोमेंटम को हम दो तरह से पढ़ेंगे एक पार्टिकल के लिए और दूसरा रिजिड बॉड़ी के लिए जिसका साइज मेटर करता है है तो फॉर्मल दफिनिशन फॉर्मल दफिनिशन फ गिलर मोमेंटम of a particle is L equal to R cross P यह angular momentum की definition किसके लिए है particle के लिए यह rigid body के लिए नहीं है particle के लिए है मतलब एक particle है उस particle का linear momentum कितना है P के बराबर है और R के आए उसका position vector है तो यह तुमको याद होगा क्योंकि torque पढ़ते हैं समय हमने इस पर काफी ज़्यादा stress दिया था इसको समझादा कि R क्या होता है तो R क्या चीज़े बूले तो नहीं रिया तुम बताओ R क्या है आज कल तुमसे ज़्यादा डर लगने लगा है ज़्यादा रहती हो बोलो R क्या है जिस particle का angular momentum निकालना है यह उस particle का position vector है R और position vector coordinate system के relative लेते हैं तो coordinate system का जो origin है उस origin के relative position vector बनाया है आप कुछ छोड़ी चोड़ी चीज़ें वह अपने आप पर लेना इसकी unit क्या है ऐसा unit angular momentum की क्या इतना सोच रहा है unit बोलो क्या है इसकी अच्छा अगर टोटल angular momentum निकालना हो किसी system का टोटल angular momentum अगर किसी system का निकालना हो तो क्या करते हैं हर एक particle का angular momentum अलग अलग निकाल लिया यानि ri cross pi एक कई सारे पार्टिकल हैं जिनके पॉजिशन वेक्टर है आरवन आरटू आरथ्री आरफू आरइन उनके लिनियर मोमेंटम है पीटू पीटू पीट्री पीएन ठीक है तो कोई इथ पार्टिकल है उसका angular momentum हो जाएगा ri cross pi और इन सभी का vector sum कर देंगे submission कर देंगे तो निकल आएगा टोटल एंगिलर मोमेंटम हो गया अब एंगिलर मोमेंटम का जो calculation है उसे करने के तरीख है क्या है अब भदला एंगिलर मोमेंटम को कैसे कैसे कैलक्लेट करना है तो देखो जब रहा हूं कि मैथर्ड ऑफ कि कैलकुलेशन और ऑफ कि मैंगिलर मोमेंटम कि तो सबसे पहला तो है सबसे सीधा सादा मैथर्ड मैथर्ड वन उसमें क्या करते हैं उसमें ऐसा करते हैं कि कोई पार्टिकल है यह तो मान लिया कि एक्सेस ऑफ रोडेशन है यह एक्स एक्सेस है यह यह एक्सेस है ठीक है कोई पार्टिकल है यहांपर पी प्रफित על को पार्ठिक्ल को क्याले ले ले लिख लेते हैं पार्ठिक्ल है और इसका पॉजीशन वेक्टर हो पार्ठिकल का और जो लिनिहर ममेंटम है वो यह है इसको कहते हैं him लिनियर ममेंटम का यह क्या बताता उसको कहते हैं आठेक्षा, जैसे Fortnite की 131 установ तो यह पार्डिकल की लाइन अफ मोशन है अब जब हमको एंगुलर मोमेंटम केल्पिल करना है सिंपल सिंपल मैथट से तो यह लिखेंगे मॉडुलस ओफ आर मॉडुलस ओफ पी इंटू साइन थीटा तो इसमें थीटा कौन सा इंगल है यह याद होगा तो इसमें जो थीटा इंगल आएगा वह एंगल होगा इसको बढ़ा जेते हम आगे पोजिशन वेक्टर को तो यह एंगल चाहिए हमको थीटा समझ में आया दो वेक्टर के बीच में एंगल वह एंगल होता है जब दोनों टेल आन टेल होते हैं तो यहाँ पर लिखा हमने पी और यह position vector था ऐसा R तो दोनों के tail अगर हम मिला था तो यह angle theta है तो यह angle हो जाएगा L equal to P into R sin theta N cap यह angular momentum basically calculate हो गया इस angular momentum की direction क्या हैगी R cross P करेंगे तो R से P की तरफ तो इसकी direction है outward perpendicular to the plane outward यानि इसको N cap को क्या लिख सकते हैं K cap की direction है ठीक है तो यह तो simple तरीका होगी है इसमें हमने कोई भी खास चीज नहीं की बहुत अलग से कुछ नहीं किया और क्या तरीका होता है angular momentum को अगर particle का निकालना है तो और क्या करते थे बताओ आएगा ये एंगल थीटा था ये एंगल है पाई माइनस थीटा तो साइन पाई माइनस थीटा इक्वल टो ये आर परपंडिकुलर अब आर ठीक है साइन नाइन पाई माइनस थीटा कितना होता है साइन थीटा की बराबर आएगा थी है r sin theta ही हुआ तो यहाँ जो लिखा हुआ है angular momentum इसको मैंसे भी लिख सकते हैं l equal to p into r perpendicular into k यानि angular momentum निकालना है किसी particle का तो या तो position vector लिख लो और अगर position vector नहीं लिखना है तो दूसरा तरीका क्या हो सकता है हम line of motion of linear momentum linear momentum की line of motion पर परपेंडिकुलर खीश देंगे ठीक है तो यह तरीका हो जाएगा p into r perpendicular अच्छा दूसरा तरीका क्या हो सकता है दूसरा method भी लगबग ऐसा ही है method 2 में क्या करते हैं मानलो particle यहाँ पर है यह इसका position vector है r और linear momentum है p के बराबर तो इसमें आप क्या करो r के component कर लेते हैं जो position vector के दो component कर लिए एक linear momentum के parallel एक linear momentum के perpendicular तो दो component क्या होंगे एक component तो यह हो गया इसका यह perpendicular हमने खीचा यह हुआ आर परपेंडिकुलर और एक बनाई है हम यहाँ से आर पेरलल तो triangle law vector addition से यह प्लस यह इससे क्या आ जाएगा r आ जाएगा तो जो total angular momentum है total angular momentum एल इक्वल टू जिसको कि हम लिखते है r cross p अब उसको ऐसे लिख सकते है l equal to r perpendicular plus r parallel cross p तो l equal to r perpendicular cross p plus r parallel cross p equal to यह r perpendicular cross p केवल बचेगा और यह कितना हो जाएगा 0 क्योंकि r parallel linear momentum के parallel है तो दो parallel vector का cross product हो जाता है 0 तो यह 0 हो जाएगा और इसको अगर हम simplify करें तो यह भी वही आता है r perpendicular into p और इन दोनों vector के बीच में angle कितना है r perpendicular और p के बीच में 90 degree sin 90 degree into n cap तो एक तरीका यह भी होगी अलगबग वैसे ही है ठीक है दूसरा method क्या हो सकता है momentum को resolve करके method 3 resolving linear momentum linear momentum को resolve करके भी किया जा सकता है अब इसको मैं question से समझाता हूं तुमको ठीक है इससे नहीं इसमें कोई doubt है question यह है एक table है इस table की edge पर एक particle रखा हुआ है जिसका mass है m ठीक है table की edge पर एक particle है जिसका mass m है particle is given horizontal velocity v naught देन फाइंड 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 एंगिलर मोमेंटम of particle as a function of time लेकिन हमको यह भी पता होना चाहिए कि कि इसके बाउट निकाल मैं है function of time इबाउट point of projection यह हम निकाल रहे हैं point of projection के यह बाउट यानि इसी point के बाउट एज के बाउट निकालना है ठीक है अब जब पार्डिकल को प्रोजेक्ट कर दिया अंडर ग्रेविटी यह मूव करेगा तो प्रजेक्टाइल मोशन होगा इसका प्रजेक्टाइल मोशन होगा तो मौन component कीतना है वी नॉट कांप यह चैंज हो जाएगा दो सब्हूं के बराबर है और वर्टीकल कंपोरेंट के तना होगा तो तो तौब मैं निकालने के लिएPal एक्वल टू यू वाई प्लस एवाई इंटू टी, first kinematical equation vertical direction में लगाई, तो व वाई इक्वल टू यू वाई तो जिरो है, प्लस, acceleration due to gravity G, तो यह हो जाएगा वी वाई इक्वल टू जी टी के बराबर, तो यह velocity मिली हमको व जिसकी value है, जी टी, अब linear momentum की दो component कर लिए हमने एक component तो हो गया यह vertical इसको लिखा हमने MVY और दूसरा component हो जाएगा MV0 ठीक है अब दोनों linear momentum से हम अलग-अलग angular momentum calculate करते हैं यह linear momentum है MV0 तो हम कह लिखे MV0 into perpendicular distance L1 में लिखता हूं L1 equal to MV0 यह कौन सा वाला linear momentum ले रहा हूं मैं horizontal direction में इसकी perpendicular distance कहां से कहां तक की होगी तो यह line of motion हम बना लेते हैं यह line of motion है इसकी तो perpendicular distance कौन से distance है हमको यह वाली यह distance रही है तो यह distance है कितनी तो particle time t में vertically कितना नीचे आ जाएगा इसमें फिर equation लगा लेते हैं s y equal to u y into t plus half a y into t square vertical direction में हमने equation लगाई तो इसको मैं लेक लेता हूं suppose यह h है तो s y यह नहीं h equal to u y कितना लिखेंगे u y vertical direction में initial velocity 0 थी तो यह 0 plus half gt square तो यह h की value कितनी है half gt square और जब मुझे यह वाला angular linear momentum देखना है m v y तो इसकी जो line of motion है इसकी perpendicular distance कितनी है यह इस perpendicular distance को अगर हमने नाम दिया सपोज h1 यह h ना लेके इसको r नाम दे देते हैं सपोज तो यह r equal to कितना आएगा वी नॉट इंटु t क्योंकि horizontal direction में यह constant वाला सुटी से चल रहा है पार्टीकल तो टाइम में यह horizontal displacement कितना cover करेगा वी नॉट इंटु t के बराबर तो वी नॉट इंटु t horizontal displacement है अब यहां पर दो angular momentum separately calculate कर लेंगे एक तो हो जाएगा l1 अच्छा यह लिखा था ना मैंने l1 mv not into perpendicular distance तो इसके लिए perpendicular distance कितनी है हाफ gt square के बराबर यह एच एच तो mv not into half gt square इसकी direction और बता हो जरा एंवी नॉट है right side में अच्छा direction लेकालना कैसे तुमको वही r cross mv करके तो यह mv की direction है और perpendicular distance के दार नीचे है दोनों की tail एक साथ होना चाहिए यह mv not की direction और h की direction यह है अगर दोनों को vector मैंने मान लिया है तो दोनों की tail यहां मिला दे है तो h cross mv not sense of rotation anti clockwise direction k cap तो यह हो जाएगा k cap की direction में ठीक है दूसरा वाला angular momentum l2 equal to linear momentum कितना है यह mv y और perpendicular distance कितनी है यह mv y की perpendicular distance है r और इसका direction क्या होगा इसका direction हम निकालते हैं यह mv y था और perpendicular distance इदार है और sense of rotation आएगा clockwise direction inward यानि माइनस k cap तो माइनस k cap की direction इसको भी वेक्टर लिख लेते हैं अब यह सब value substitute कर दो v y की value कितनी थे मानव L1 प्लस L2 करने पर total कितना रहें 1 by 2 mv naught gt square k cap minus m v y था v y कितना है था जीटी और आर था v naught gt square k cap यह angular momentum आई इसका as a function of time है ना तो इसमें हमने क्या किया इसमें linear momentum के component कर दिये दो ऐसा इसलिए किया दो component करने से क्योंकि एक तरीका तो यह हो सकता था कि हम direct r cross mv करके निकालें तो r cross mv में समस्य यह आ रही थी कि इसकी जो velocity है total वह velocity तो इदर होगी वी और फुर मुझे आर चाहिए तो मैं आर बनाऊंगा यहां से तो यह होता आर तो यह आर calculate करना पड़ता है तो आर calculate करना पड़ता और वी निकालना पड़ता है ना थिर उसके बीच में angle भी चाहिए कितना angle होगा आर क्रोस एम वी जब एम वी आर साइन थीट आएगा तो उससे better हमको यह लगा कि हम linear momentum के component कर लेते हैं एक MV naught और एक MVY तो यह जो perpendicular distance है इनको देखना ज़दा आसान है ठीक है करने को तो वहां से भी हो जाता है चलो अब और आगे बढ़ते हैं कि अब जो रहां में देखूं एंग्यूलर मोमेंटम कि मूविंग पार्टिकल along x-axis तो क्या situation है इसमें इसमें situation यह है कि यह y-axis x-axis एक ब्लॉक है छोटा ब्लॉक है पार्टिकल की तरह से यह ठीक है और यह मूव कर रहा है velocity v से मास इसका m के बराबर है तो मुझे इसका एंग्यूलर मोमेंटम निकालना है point a के about तो एंग्यूलर मोमेंटम अभी सभी लोग नहीं बूलना मैं जिस से पूछ नहीं बताना आंसर सबको पता होगा मुझे method भी पूछना है angular momentum of block about a l a लिखा मैंने इसको l a equal to तो a के about इसका angular momentum कितना होगा सवरभ तुम बताओ राजीव कहां गया राजीव तुम बताओ कितना angular momentum लिखेंगे आर्क्रोस अंभी से कर दो ख्यादा आर्क्रोस मवीसे कितने लखेंगे इसका angular momentum अचे अज़्या अच्छा ये सभी पता हो यतना यवी समझ में मैं आला सकते हैं उसका angular momentum क्या होगा स्के होगा जीरो क्यों है reason बताओ आंसर सही है तुमारा आंसर सही है distance कौन सी zero है तुमने इतनी सारी बताई ऐसे तो ये distance zero का है ठीक ठीक है प्रिया तुम बताओ angular momentum कितना है zero है मैं सब को बता रहा हूं answer zero है लेकिन zero क्यों है ये भी तो बताओ कैसे explain करोगे दो तीन तरीके है अगर हम simple ये वाला formula लगाते है r cross mv तो इसके basis में बताओ angular momentum zero क्यों आएगा modulus of r modulus of mv और ये r position vector किसका होगा इस block का तो इसका position vector अगर मैं यहां से बनाऊगा तो ये आएगा r और mv तो mv और r दोनों की बीच का angle कितना है zero degree है तो sine zero degree तो ये कितना है angular momentum zero दूसरी चीज़ ये थी कि जो linear momentum है mv उस पर perpendicular भी खीच सकते हैं तो लेकिन इसकी जो line of motion है linear momentum की line of motion यहीं से पास हो जाती है ये से तो perpendicular distance तो जीरो है इसका बास वन जाई तो angular momentum zero आया अच्छा ये बताओ कि angular momentum किस point के about हम calculate कर रहे हैं क्या इस fact पर depend करता है क्यों नहीं करता है बताओ तो मैं मुझे लगता है तुमने बोल पहले दी है सोच बाद में रहे है चलो एक हम दूसरा point select कर लेते हैं यहाँ पर यह बी ठीक है और यह distance कितनी है डी अब angular momentum angular momentum about point B निकालना हमको LB तो LB equal to राजी बताओ LB कितना होगा दो तरीके हैं इसको solve करने के एक तो linear momentum MV और उसकी perpendicular distance कितनी है कितना ने आर नहीं है इसमें आर नहीं है डी है यह distance MV into D हो जाएगा यह linear momentum है MV और यह perpendicular distance कितनी है डी के बराबर ठीक है इसको ऐसे भी लिख सकते हैं R cross MB इसको चलो मैं R1 लिखता हूं तो R1 से हमारा मतलब क्या है R1 से हमारा मतलब है particle जब यहां पर है तो इसका position vector चाहिए लेखा R1 यह position vector है इसका ठीक है तो R1 cross MB लेकिन इसको थोड़ा आगे बढ़ा दे हैं यह R1 यह MB angle कौन सा आएगा इसमें यह वाला theta तो इसको अगर हम open करते हैं cross product को तो यह बचेगा R1 MB sin theta n cap तो यह angle अगर theta है तो यह भी theta होगा तो इस वाले triangle में sin theta equal to perpendicular d upon hypotoneus r1 तो d r1 equal to sorry d equal to r1 sin theta है तो यहां r1 sin theta को d लिख दें तो हमको मिलता है mvd into n cap n cap किस direction में? r की direction यह थी mv इदर है r cross mv ऐसे करोगे आप outward k cap की direction में तो b अगर हमने point लिया तो angular momentum अलग आया a लिया तो angular momentum अलग आया इसका मतलब यह है कि angular momentum depend करता है origin पर कि हम किस point के अबाउट angular momentum निकाल रहे हैं ठीक है समझ में आगिया यह अब यह एक important चीज में तुमको बता रहा हूं यह point आप नोट करके रखेंगे angular momentum depends on selection of origin अब देखो इसमें तुमको असली चीज समझ में आएगी इसमें हम एक्जाम्पल किसका लिए रहे हैं कॉनिकल पैंडूलम का अग्जाम्पल लेते हैं तो इसमें situation यह कि एक पार्टीकल है और उस पार्टीकल को circular path में मूव करा रहे हैं उस पार्टीकल को एक string से बान दिया है उस string की length कितनी है L के बराबर particle circular path में move कर रहा है ये angle कितना है मानलो theta है और radius of circular path कितनी ले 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 r के बराबर situation clear है क्या हो रहा है इसमें एक particle है string से बंदा हुआ है string की length है l particle का mass m है फिर उसको एक circle में गुमाना शुरू किया तो particle circular path में move कर रहा है particle is moving in horizontal circle with constant speed v और radius कितनी है r है तो किसी instant पर मानलो particle यहाँ पर है कहां बनाए जिससे की दिख जाए साफ साफ यहीं अब यह 3D की situation है board में बनाने में थोड़ी दिक्कत होती है इस point को हमने मान लिया A और यह है B तो हम angular momentum calculate करते है particle का about point A अबाउट A LA इक्वल टो तो जो method है हमारा calculation का वो क्या है वाई वो यह है कि एक तो जब particle मानलो यहाँ पर है इदर है तो इसका linear momentum की direction क्या है linear momentum particle ऐसे गुम रहा है ऐसे particle इस तरह से गुम रहा है हमने यह वाली position ली तो linear momentum के दर है अंदर की तरह है tangential होगा velocity जिस direction में उसे direction में linear momentum आएगा तो linear momentum tangential है यहाँ पर और यह है R तो R cross MV कितना हो जाएगा तो यह होगा MVR और direction R cross MV की direction देखो यह तो R निकल जाएगा यहाँ पर MV अंदर की तरफ है angle 90 degree होगा MV इदर होगा अंदर की तरफ coordinate system हम यह वाला ले लें अगर X Y J cap की direction में J cap की direction में आ रहा है न तो यह MVR into J cap होगया अज़े इसकी direction constant है की नहीं है angular momentum की पार्टिकल जब move कर रहा है तो throughout the motion angular momentum LA direction और magnitude दोनों में constant है की नहीं constant है ठीक है तो LA is constant in direction and magnitude both point A के अबट angular momentum constant आ जब आ है अब जड़ा हम निकालते हैं एल बी एंगिलर मोमेंटम बी के अब आउट यह इधर हो या वहीं बना लेते हैं चलो जैसा पहले बना हुआ था यह अब पार्टिकल यहां पर है है ना अब मुझे इसका angular momentum निकालना भी के अब आउट तो क्या करना पड़ेगा बताओ एक तो हम को यह position vector चाहिए आर वन है ना तो यह होगा आर वन cross MB अब मुझे बताओ आर वन और MB के बीच का एंगल कितना है हुआ है